नमस्कार, पुनः स्वागत और अभिनंदन Srijan Navachar में। मैं अर्चना शुक्ला। आठवें सप्ताह की कार्य योजना जो कक्षा एक और दो के लिए है, तेईस अगस्त से लेकर अट्ठाईस अगस्त के बीच की ये योजना है। आप जो भी हमें ई कंटेंट मिलता है उसको आप लिख सकते हो विषयगत, और लर्निंग आउटकम भी आप लिख सकते हो। जो आपको यहाँ योजना बनानी है वो एक कार्य दिवस के एक दिन पूर्व बनानी है, यानी आप ये योजना बना लेंगे, दूसरे दिन उसका क्रियान्वयन करेंगे, तत्पश्चात यानी वहाँ से लौटने के बाद ही स्वाकलन किया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आप देखिए विषय हमारा क्या है, हिंदी है। ता था दा ध न अक्षरों के साथ वस्तुएँ ढूंढना, बादलों की कविता। लर्निंग आउटकम आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। बच्चों को का से लेकर ना तक वर्णों का ज्ञान है, बच्चे बादल और कविता को जानते हैं। फिर यहाँ देखिए योजना किस तरह बनाएँगे। रक्षाबंधन का त्यौहार क्यों मनाया जाता है, इस पर चर्चा करते हुए बच्चों को लिंक शेयर किया जाएगा। वर्णमाला गीत के माध्यम से का से ना तक बच्चों को पढ़ाया जाएगा। पुनः मोहल्ला पाठशाला के माध्यम से सुना जाएगा। कविता को सुर लय ताल से सुना जाएगा, अर्थ भी बताया जाएगा। ये आपकी योजना हो गई। जब आप इस योजना को कर लीजिए फिर यहाँ आप स्वाकलन लिखेंगे कि आपको इसमें क्या सफलता या असफलता प्राप्त हुई। फिर यहाँ गणित जो मंगलवार के दिन पढ़ाया जाएगा। चाहे तो आप ये सारी चीज़ें दोनों ही दिवस यानी सोमवार मंगलवार को पढ़ा सकते हैं, और चाहे आप विषय को अलग कर सकते हैं, चाहे एक साथ कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए गणित क्या आया है, विषम एवं सम संख्याएँ, विषम और सम संख्याओं का उपयोग करके संख्या योग। बच्चे सम एवं विषम संख्याओं से परिचित हैं, इनका प्रयोग वह कर लेते हैं। ये क्या है, ये आपका लर्निंग आउटकम है। फिर बुधवार की कार्य योजना देखिए, हिंदी। ये हिंदी विषय में कागज की नाव बनाना, तथा द न अक्षरों को लिखना, बारिश के मौसम की कहानी, बच्चे कागज से नाव एवं अन्य चीज़ बना लेते हैं, कविता एवं वर्षा का ज्ञान बच्चों को है। अब गणित में देखिए घरेलू वस्तुओं के साथ दस के बंडल बनाना, और लर्निंग आउटकम क्या यहाँ आप लिख सकते हैं, बच्चे घर में उपयोग होने वाली वस्तुओं से दस का बंडल बना लेते हैं। अब ये चाहे आप बुधवार को सारी योजना आप पढ़ा लीजिए, फिर उसका अगले दिन फिर उसी को आप संचालित करिए, और चाहे आप विषय बांट सकते हैं कि बुध को हमने हिंदी रख लिया और बृहस्पति को यानी गुरुवार को हमने गणित रख लिया।
फिर देखिए हमारे शुक्रवार की कार्य योजना, विषय हिंदी एवं गणित, एक साथ आप इसको लिखिए शुक्रवार को और क्रियान्वित करिए, क्योंकि शनिवार का आपका क्विज का समय होता है और अभिभावक से बातचीत करने का समय होता है। तो हिंदी में देखिए, त थ द ध न अक्षरों के साथ वस्तु को आकर्षित रंग देना, पानी के दस उपयोग, संख्याओं को गिनने में होने वाली गलतियाँ। तो यहाँ आपका लर्निंग आउटकम थोड़ा जगह कम रह जाती है। वर्ण ज्ञान रखते हैं, पानी का उपयोग जानते हैं। अब शनिवार का देखिए आप, शनिवार का अभिभावक से बात एवं क्विज। बच्चे संख्याओं को गिनते समय अपनी गलतियाँ पकड़ लेते हैं। ये शुक्रवार का आपका लर्निंग आउटकम है जो हमें कंटेंट मिला है। और शनिवार में अभिभावक से बात एवं क्विज। तो इस तरीके से आप पूरी डायरी में ये सारी योजनाएँ लिख सकते हैं जिससे आपको याद रहे और पर डे इसको आप मेंटेन कर सकते हैं। तो अगली कार्य योजना के साथ मैं फिर उपस्थित होती हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद।